व्याकरण। जय हिंद और स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Galaxy Teacher's Classes में। और हम पुनः उपस्थित हैं आपके लिए निकट भविष्य में जो आयोजित होने वाली हमारी सीटेट की परीक्षा है, उस परीक्षा के अंतर्गत जो संस्कृत विषय पूछा जाता है, तो संस्कृत विषय में हम आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक जो हमारा चल रहा है प्रत्यय वाला, तो उसमें महत्वपूर्ण प्रत्यय के साथ उपस्थित हो चुके हैं। और आप भी अपना पेन और कॉपी लेकर बैठ जाइए, ठीक है। तो हम लोग बात करते हैं प्रत्यय की। और देखिए पिछली क्लास में भी हम लोगों ने प्रत्यय पढ़ा है। पिछली क्लास में हम लोगों ने ये जाना था कि प्रत्यय क्या होता है, प्रत्यय की परिभाषा क्या है, प्रत्यय कहाँ लगता है, कहाँ प्रयुक्त होता है, धातु के पहले लगता है या बाद में लगता है, शब्द के पहले लगता है या बाद में लगता है। तो हमने जाना था कि प्रत्यय वे शब्दांश होते हैं जो धातु या शब्द के कहाँ लगते हैं, बोलिए, अंत में। और उसके बाद हम लोगों ने बहुत ही महत्वपूर्ण तीन प्रत्यय पढ़े थे, अक्त्वा, ल्यप और तुमुन। और ये जो तीनों प्रत्यय हैं, ये तीनों प्रत्यय क्या बनाते हैं, अव्यय बनाते हैं, ठीक है। तो कृत् प्रत्यय हम लोग पढ़ रहे हैं और कृत् प्रत्यय धातु के अंत में लगते हैं। और इसी कृत् प्रत्यय की श्रृंखला को हम आगे बढ़ाते हुए आज पुनः कृत् प्रत्यय के अंतर्गत ही महत्वपूर्ण प्रत्यय पढ़ने वाले हैं। और जो हमारा आज का प्रत्यय है वो क्या है, तव्यत् और अनीयर, ठीक है। तो ये दो प्रत्यय हम लोग पढ़ेंगे आज इस क्लास में। एक प्रत्यय क्या है, तव्यत् है, और दूसरा क्या है, अनीयर है। अगर हम बात करें कि ये दोनों प्रत्यय हमारे कैसे होते हैं, तो ये दोनों प्रत्यय हमारे विधिवाचक प्रत्यय होते हैं। कैसे होते हैं बोलिए, विधिवाचक, ठीक है। विधिवाचक का मतलब है कि इन दोनों प्रत्यय का, चाहे हम तव्यत् की बात करें या अनीयर की बात करें, ये दोनों प्रत्यय विधिवाचक प्रत्यय हैं। इसका तात्पर्य है कि इनका हम प्रयोग किस अर्थ में करते हैं, तो इनका प्रयोग हम करते हैं चाहिए के अर्थ में। इनका प्रयोग हम किस अर्थ में करते हैं, चाहिए के अर्थ में, ठीक है। तो चाहिए के अर्थ में ये प्रयुक्त होते हैं और इनके द्वारा बने हुए पद जो होते हैं वो क्या होते हैं, विशेषण होते हैं। क्या होते हैं, विशेषण होते हैं, ठीक है। अच्छा, इनके द्वारा बने हुए पद विशेषण भी होते हैं और चाहिए के अर्थ में भी प्रयुक्त होते हैं। तो चाहिए के अर्थ में इनका हम प्रयोग कहाँ करते हैं, कर्मवाच्य में और भाववाच्य में। जब हमें कर्मवाच्य में और भाववाच्य में चाहिए के अर्थ में क्रिया का प्रयोग करना होता है तो कर्म और भाववाच्य में इनका हम प्रयोग करते हैं, ठीक है। और जहां पर ये योग्य का अर्थ प्रदान करते हैं, किस अर्थ में? योग्य के अर्थ में, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, देखिए जब इनका हम प्रयोग चाहिए के अर्थ में करते हैं तो ये कर्म और भाववाच्य में प्रयुक्त होते हैं, लेकिन जब इनका प्रयोग हम किस अर्थ में करते हैं? योग्य के अर्थ में करते हैं। जब इनका प्रयोग हम योग के अर्थ में करते हैं तो इनके द्वारा बने हुए पद क्या होते हैं? विशेषण होते हैं, ठीक है। जब चाहिए के अर्थ में इनका प्रयोग किया जाता है तो कर्मवाच्य और भाववाच्य में इनका प्रयोग किया जाता है, और जब योग्य के अर्थ में इनका प्रयोग किया जाता है तो ये क्या होते हैं? विशेषण होते हैं। और विशेषण होते हैं तो ये इसके द्वारा बने हुए पद जो होते हैं वो तीनों लिंगों में प्रयुक्त होते हैं। कितने लिंगों में? तीनों लिंगों में, ठीक है। तो तीनों लिंगों में इनका हम प्रयोग करते हैं। मतलब ये हुआ कि तव्यत् और अनीयर् प्रत्यय के द्वारा बने हुए जो पद होंगे वो पुल्लिंग भी होंगे, स्त्रीलिंग में भी प्रयुक्त होंगे और नपुंसकलिंग में भी, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, तव्यत् में जो अंतिम वर्ण ता है, इस ता का हलंत्यम से इत संज्ञा होकर के लोप हो जाता है, और जब ता का लोप हो जाता है तो शेष क्या रहता है? तव्य। तो धातु के पीछे क्या जुड़ेगा या धातु के साथ क्या जुड़ेगा? इसका तव्य जुड़ेगा। ऐसे ही अनीयर का जो अंतिम वर्ण रा है, इसका भी हलंत्यम सूत्र से इत संज्ञा होकर के लोप हो जाता है, और इसका शेष क्या रहता है? अनीय। क्या शेष रहता है बोलिए? अनीय शेष रहता है, ठीक है। तो एक प्रकार से ये है इनकी पहचान। क्या पहचान है कि जहां भी आपको धातु के अंत में तव्य दिखे तो तव्यत् प्रत्यय होगा और अनीय दिखे तो अनीयर प्रत्यय होगा, ठीक है। अभी तक जो हमने महत्वपूर्ण बातें समझी हैं वो ये कि तव्यत् और अनीयर विधिवाचक प्रत्यय हैं, चाहिए के अर्थ में प्रयुक्त होते हैं, और जब चाहिए के अर्थ में इनका हम प्रयोग करते हैं तो चाहिए के अर्थ में ये कहाँ प्रयुक्त होते हैं? तो ये प्रयुक्त होते हैं कर्मवाच्य और भाववाच्य में। योग के अर्थ में भी इनका प्रयोग किया जाता है, और जब योग के अर्थ में प्रयुक्त होते हैं तो इनके द्वारा बने हुए पद क्या होते हैं? विशेषण होते हैं, ठीक है। और इनका प्रयोग हम तीनों लिंगों में करते हैं, ठीक है। तव्यत् का तव्य शेष रहता है और अनियर का अनीय। बात इतनी समझ में आ गई होगी, है ना। हम आगे बढ़ते हैं, इनके उदाहरण देखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं तव्यत् प्रत्यय की। तो तव्यत् प्रत्यय के उदाहरण को हम देखेंगे, और तव्यत् प्रत्यय में सबसे पहले हम क्या लिख लेंगे? एक तरफ धातु लिख लेंगे, उसके बाद हम क्या लिखेंगे? प्रत्यय लिखेंगे। अच्छा, हमने अभी भी एक चीज समझी है कि तव्यत् प्रत्यय से बने पद विशेषण होते हैं और तीनों लिंगों में प्रयुक्त होते हैं। तो हम पुल्लिंग के भी रूप देखेंगे, स्त्रीलिंग में क्या बनेगा उसको भी देखेंगे, और नपुंसक लिंग में इनका रूप क्या होगा उसे भी हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। तो तीनों लिंगों के रूप हम लोग देखेंगे।
ध्यान दीजिएगा, जैसे हमारी धातु क्या है? पठ धातु है, और पठ धातु के साथ हम लोग हम लोग प्रत्यय लगा रहे हैं कौन सा? तव्यत। कौन सा प्रत्यय लगा रहे हैं? तव्यत। तो रूप क्या बनेगा? पुल्लिंग में हो जाएगा पठितव्यः। क्या होगा? पठितव्यः। स्त्रीलिंग में क्या बनेगा? तो स्त्रीलिंग में बनेगा पठितव्या। और नपुंसक लिंग में क्या बनेगा? पठितव्यम। क्या बनेगा बोलिए? पठितव्यम। ठीक है। अब एक महत्वपूर्ण बात हम लोग और समझ लें, वो बात यह है कि तव्यत प्रत्यय और अनीयर् प्रत्यय के द्वारा बने हुए पद अभी अभी हमने समझा पिछली स्लाइड में कि विशेषण होते हैं, और विशेषण होते हैं तो इनके रूप तीनों लिंगों में चलते हैं, है ना। अच्छा, विशेषण जो शब्द होते हैं उनको हम विभक्तियों में प्रयोग करते हैं। विभक्तियों में मतलब हम लोग सात विभक्तियों में प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी और सप्तमी में, और तीन वचनों में इनके रूप बनाते हैं। अब इनके जो हम रूप बनाएंगे तो कौन सा शब्द किसकी तरह प्रयुक्त होगा? तो देखिए पठितव्य जो है ये पुल्लिंग का रूप है। पठितव्य किसका, पठितव्य जो है किसका रूप है? पुल्लिंग का। और पठितव्य के अंत में क्या है? छोटा आ है, तो ये अकारांत पुल्लिंग है। जब भी हमें इसके रूप बनाने होंगे तो किसकी तरह बनेंगे? राम की तरह। ये पठितव्य के रूप कैसे चलेंगे? राम की तरह। जैसे रामः रामौ रामः होता है, वैसे ही पठितव्यः पठितव्यौ पठितव्याः हो जाएगा। पठितव्या जो है इसके अंत में बड़ा आ है, स्त्रीलिंग है, तो ये आकारांत स्त्रीलिंग हुआ। इसके अगर हमें रूप बनाने हो तो किसके समान चलेंगे? तो आपने पढ़ा होगा लता का रूप, लता का नहीं पढ़ा होगा तो किसका पढ़ा होगा? रमा का रूप, है ना। तो जैसे लता का रूप चलता है, लता लते लताह, है ना, या रमा रमे रमा, वैसे ही किसका रूप बनेगा? पठितव्या का। पठितव्या पठितव्ये पठितव्याह, ठीक है। अगर हम बात करें पठितव्यम की तो ये क्या है? अकारांत नपुंसक लिंग है, और इसके रूप किसकी तरह चलेंगे? फल की तरह चलेंगे। फल के रूप आपने पढ़े होंगे, फलम फले फलानि, है ना। वैसे पठितव्यम के रूप कैसे चलेंगे? पठितव्यम पठितव्ये पठितव्यानि, ठीक है। तो इनके रूप कैसे बनेंगे, कैसे चलेंगे, ये भी हम लोगों ने समझा। कुछ अन्य उदाहरण हम लोग देख लेते हैं। तो अगला उदाहरण हम लोग देखते हैं, अगली धातु और प्रत्यय। तो जैसे लिखा हुआ है, मान लेते हैं लिखा हुआ है दृश्य धातु है। धातु कौन सी है? दृश्य धातु है। और दृश्य धातु के साथ हम प्रत्यय कौन सा जोड़ रहे हैं? तव्यत। और जब हम दृश्य धातु के साथ तव्यत जोड़ेंगे तो यहां पर देखिए आगे ता है, और ता होने के कारण ये शा बदलेगा मूर्धन्य शा में, और जब ये मूर्धन्य शा होगा तो पुनः ता बदलेगा किसमें? टा में। और जब टा में बदल जाएगा ता, तो हमारा रूप क्या बनेगा? ये हो जाएगा दृष्टव्यः, और स्त्रीलिंग में क्या हो जाएगा? दृष्टव्या। और अगर हम बात करें नपुंसक लिंग की तो यहाँ क्या हो जाएगा? दृष्टव्यम। ठीक है, और ध्यान दीजिए ये महत्वपूर्ण उदाहरण है, ध्यान रखिएगा। आपसे पूछा जाए दृष्टव्य में कौन सा प्रत्यय है, तो दृष्टव्य में प्रत्यय हम कौन सा लिखेंगे? दृष्टव्य में प्रत्यय हम कौन सा लिखेंगे बोलिए? तव्यत लिखेंगे। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं ये उदाहरण आपको समझ में आ रहे होंगे। अगला उदाहरण है, धातु हमारी क्या है? क्री धातु है, और क्री का प्रयोग करते हैं करने के अर्थ में, तव्यत प्रत्यय जोड़ेंगे तो उदाहरण क्या हो जाएगा? पुल्लिंग में हो जाएगा कर्तव्य। पुल्लिंग में क्या बनेगा? कर्तव्य। स्त्रीलिंग में क्या बनेगा? कर्तव्य हो जाएगा। और नपुंसक लिंग में क्या बनेगा बोलिए? कर्तव्यम। क्या बनेगा? कर्तव्यम। ठीक है, अगला उदाहरण जैसे लिखा हुआ है, मान लेते हैं हस धातु है और हस धातु के साथ हम प्रत्यय जोड़ रहे हैं कौन सा? तव्यत। क्या बनेगा? तो ये हो जाएगा हसितव्यः, और क्या होगा? हसितव्या, और क्या बनेगा? तो हसितव्यम। क्या हो जाएगा बोलिए? हसितव्यम। ठीक है, कुछ अन्य उदाहरण देख लेते हैं, महत्वपूर्ण उदाहरण और। ठीक है, तो जैसे लिखा हुआ है, मान लेते हैं धातु हमारी क्या है? अर्च धातु है, और अर्च धातु के साथ हम लोग प्रत्यय लगा रहे हैं कौन सा? तो अर्च धातु के साथ प्रत्यय जोड़ रहे हैं तव्यत, और तव्यत जोड़ेंगे तो तीनों लिंगों में इसके रूप क्या बनेंगे? अर्च धातु के साथ तव्यत जोड़ेंगे तो पुल्लिंग में क्या बनेगा? अर्चितव्यः। क्या बनेगा बोलिए? अर्चितव्यः। स्त्रीलिंग में क्या बन जाएगा? तो इसमें हो जाएगा अर्चितव्या, और नपुंसक लिंग में क्या बनेगा? अर्चितव्यम। ठीक है, अच्छा, अब हम धातु ले लेते हैं कौन सी? अर्चितव्यम। ठीक है, धातु है हमारी ज्ञा, और ज्ञा धातु का प्रयोग किस अर्थ में करते हैं? जानने के अर्थ में। प्रत्यय हमने जोड़ा तव्यत, क्या हो जाएगा? ज्ञातव्यः, और क्या बनेगा? ज्ञातव्य, और क्या बनेगा? ज्ञातव्यम। ठीक है, ज्ञातव्यः, ज्ञातव्या, ज्ञातव्यम हो जाएगा। अगला है, जैसे गम धातु है और तव्यत प्रत्यय का प्रयोग किया गया यहाँ पर, क्या बनेगा? गंतव्यः। क्या बनेगा? गंतव्यः।
गंतव्या और गंतव्यम, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, ये हमारे कुछ उदाहरण हो गए महत्वपूर्ण। मान लेते हैं आपसे परीक्षा में पूछ लिया गया, आपसे परीक्षा में पूछ लिया गया जेतव्य में प्रकृति और प्रत्यय बताइए, तो जेतव्य में हमको प्रकृति और प्रत्यय बताना है। अब ध्यान दीजिए, जेतव्य लिखा हुआ है, आपसे पूछा गया प्रकृति और प्रत्यय क्या होगा, तो हमारा उत्तर क्या होगा। यहां पर देखिए अंत में तव्य शेष है और हमने बात की कि जहां भी अंत में तव्य होगा वहां पर प्रत्यय कौन सा हो जाएगा, तव्यत हो जाएगा। तो प्रत्यय तव्यत है, ये तो निश्चित है। धातु यहां पर कौन सी है, तो एक धातु होती है जी, और जी धातु का प्रयोग किस अर्थ में करते हैं, जीतने के अर्थ में, है ना। तो जी धातु है और प्रत्यय कौन सा है, तव्यत प्रत्यय है, ठीक है। मान लेते हैं आपसे पूछ लिया गया परीक्षा में दातव्य, क्या लिखा हुआ है, दातव्य, और पूछा गया दातव्य में प्रकृति और प्रत्यय बताइए, तो यहां भी अंत में क्या शेष है, तव्य शेष है, और जहां तव्य शेष होता है वहां पर प्रत्यय क्या हो जाता है, तव्यत हो जाता है। लेकिन अगर बात की जाए धातु की, धातु कौन सी है, तो धातु यहां पर कौन सी है, दा धातु है, और दा धातु का प्रयोग हम किस अर्थ में करते हैं, देने के अर्थ में। तो दातव्य मतलब देना चाहिए या देने योग्य। मान लेते हैं आपसे पूछ लिया गया हंतव्य, क्या लिखा हुआ है, हंतव्य, और प्रकृति प्रत्यय पूछ लिया गया, तो बड़ा सरल है, यहाँ पर धातु कौन सी है वो हम लिख देंगे, तो हन धातु है मारने के अर्थ में, और प्रत्यय कौन सा है, तो अंत में तव्य शेष है, इसलिए निश्चित है कि प्रत्यय कौन सा होगा, तव्यत होगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं ये प्रत्यय आपको समझ में आ गया होगा। और इस प्रत्यय में हमने क्या-क्या समझा एक बार जरा हम संक्षेप में देख लेते हैं। तव्यत प्रत्यय है, तव्यत विधिवाचक प्रत्यय है, चाहिए के अर्थ में और योग के अर्थ में प्रयुक्त होता है। तव्यत का हम प्रयोग करते हैं तो शेष क्या रहता है, तव्य, और ये विशेषण बनाता है, इसलिए तीनों लिंगों में इसके रूप बनते हैं, तीनों लिंगों में इसका हम प्रयोग करते हैं। और इसके उदाहरण में हमने कुछ उदाहरण इधर देखे हैं, जैसे पठितव्य है, दृष्टव्य है, कर्तव्य है, हसितव्य है, और सब में देखिए, सब में आपको क्या दिख रहा होगा, तव्य। जहां भी अंत में तव्य दिखाई दे, या जैसे ये दृष्टव्य है, इसमें क्या हो गया है, तो टा का टा हो गया है, तो क्या है शेष, टव्य है। तो जहां भी आपको अंत में तव्य दिखाई दे या टव्य दिखाई दे, वहां पर हम प्रत्यय कौन सा लिखेंगे, तव्यत लिखेंगे। कुछ उदाहरण इधर हैं आपके, ये चाहे, चाहे अर्चत, अर्चितव्य हो, ज्ञातव्य हो, गंतव्य हो, या जेतव्य हो, दातव्य हो, या हंतव्य हो, सबके अंत में तव्य है, तो प्रत्यय हम कौन सा लिखेंगे, तव्य लिखेंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं जो इसी के साथ दूसरा प्रत्यय हमारा है कौन सा, अनीयर। तो अनीयर प्रत्यय की हम लोग बात करते हैं। अनीयर प्रत्यय के हम उदाहरण देखेंगे। अनीयर प्रत्यय क्या होता है, किस अर्थ में प्रयुक्त होता है, ये हम लोग अभी समझ चुके हैं, और ये इसके द्वारा बने पद क्या होते हैं, विशेषण होते हैं, ये भी समझ चुके हैं। उदाहरण देखिए, जैसे उदाहरण है पहला, पठ धातु के साथ हम प्रत्यय जोड़ेंगे कौन सा, अनियर। हमने बात की थी कि अनियर के अंतिम रा का लोप हो जाता है और शेष क्या रह जाता है? अनीय। अनीय जो शेष रहेगा वो हम जोड़ देंगे किसके साथ? पठ के साथ। तो पठ के साथ अनीय जोड़ देंगे, क्या बनेगा? पठनीय। अच्छा, इसके द्वारा बने हुए पद विशेषण होते हैं तो तीनों लिंगों में चलते हैं। तो ये रूप हमारा हो गया पुल्लिंग, ये है धातु और ये क्या है? प्रत्यय है। और धातु प्रत्यय का विधान करने पर पुल्लिंग में क्या बना? पठनीय। स्त्रीलिंग में क्या बनेगा? पठनीया। और अगर हम बात करें नपुंसक लिंग में क्या बनेगा? तो यहां हो जाएगा पठनीयम। क्या हो जाएगा? पठनीयम हो जाएगा। ठीक है, पठनीय, पठनीया, पठनीयम। ठीक है, ऐसे ही गम धातु है और गम धातु के साथ हम प्रत्यय जोड़ रहे हैं कौन सा? अनियर। तो क्या बनेगा? गमनीय। और क्या बनेगा? गमनीया। और क्या बनेगा? गमनीयम। गमनीय, गमनीया, गमनीयम। ठीक है, गमनीय, गमनीया, गमनीयम हो गया। मान लेते हैं धातु हमारी कौन सी है? तो धातु है पूज, और पूज धातु का प्रयोग करते हैं पूजा करने के अर्थ में। प्रत्यय हम जोड़ेंगे अनियर, क्या बनेगा? तो ये हो जाएगा आपका पूजनीय। और क्या हो जाएगा? पूजनीया। और क्या बनेगा बोलिए? पूजनीयम। क्या बनेगा? पूजनीयम। ठीक है, तीनों लिंगों में ये रूप हो गए। ठीक है, अर्च धातु है और अर्च धातु है तो अनियर प्रत्यय लगाएंगे, क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आपका अर्चनीय। और क्या होगा? तो ये होगा स्त्रीलिंग में अर्चनीया। और नपुंसक लिंग में क्या होगा? तो नपुंसक लिंग में क्या हो जाएगा? नपुंसक लिंग में क्या हो जाएगा? अर्चनीयम। ठीक है, अच्छा एक चीज यहां पर भी हम लोग ध्यान दें, ये हमारे विशेषण है तो इनके शब्द रूप भी चलेंगे, और शब्द रूप चलेंगे तो कौन सा शब्द किसकी तरह चलेगा? तो देखिए, जैसे ये पठनीय है, गमनीय है, पूजनीय है, अर्चनीय है, सबके अंत में छोटा है, अकारांत पुल्लिंग है, तो इनके रूप किसकी तरह चलेंगे? राम की तरह। जैसे रामः रामो रामः, वैसे ही अर्चनीय अर्चनीयौ अर्चनीयाः, पूजनीय पूजनीयौ पूजनीयाः, पट गमनीय गमनीयौ गमनीयाः, पठनीय पठनीयौ पठनीयाः। पठनीय ये जो है ये स्त्रीलिंग है और अंत में बड़ा आ है तो आकारांत स्त्रीलिंग है। इसके रूप किसकी तरह चलेंगे? तो इसके रूप चलेंगे किसकी तरह? लता की तरह। किसकी तरह चलेंगे? लता की तरह। इसके रूप किसकी तरह चलेंगे? राम की तरह। और इसके किसकी तरह चलेंगे? नपुंसक लिंग है आकारांत, तो इसके चलेंगे फल की तरह, ठीक है। अभी विगत परीक्षाओं में सीटेट में जो इस तरह के प्रश्न पूछे गए हैं उसकी भी हम लोग बात करते हैं, ठीक है। एक दो उदाहरण हम लोग और देख लें। जैसे दृश्य धातु के साथ हमने जोड़ दिया प्रत्यय कौन सा? अनीयर। तो बताओ जरा क्या बनेगा? दृश्य धातु के साथ अनीयर जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका दर्शनीय, और क्या होगा? दर्शनीय, और क्या बनेगा? दर्शनीयम, ठीक है, ये हो गया। अब हम एक प्रश्न आपका पूछा गया, हालांकि एक नहीं प्रश्न तो हर बार आते हैं सीटेट में प्रत्यय से, है ना, लेकिन हम एक प्रश्न की यहां पर बात करेंगे और उसके द्वारा हम ये समझेंगे कि कैसे कैसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं या कैसे पूछे जा चुके हैं, ठीक है। प्रश्न क्या पूछा गया, ये उदाहरण आप लोगों ने नोट कर लिया है ना, और नोट कर लिया तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब देखिए प्रश्न क्या पूछा गया। सीटेट में एक बार प्रश्न पूछा गया, गद्यांश में एक शब्द आया था और वो शब्द था ये उल्लेखनीयानि। थोड़ा लंबा चौड़ा शब्द है, घबराइएगा मत, है ना। क्या लिखा हुआ है? उल्लेखनीयानि। और पूछा गया कि बताइए उल्लेखनीयानि में प्रकृति और प्रत्यय क्या है, ठीक है। अभी हम लोग तव्यत् और अनियर को पढ़ रहे हैं, हमने ये समझा कि तव्यत का तब विशेष रहता है, पहचान याद रखिएगा, एक प्रकार से ये क्या है, ट्रिक होती है हम लोगों की ना, कि हम पहचान याद रखें। जहां भी अंत में तव्य होगा तव्यत प्रत्यय लिखेंगे, और जहां भी अंत में अनियर होगा वहां पर क्या लिखेंगे, अनीय प्रत्यय, अनीय होगा वहां पर अनीयर प्रत्यय लिखेंगे, ठीक है। लेकिन यहां पर क्या है, उल्लेखनीयान है, यहां पर अनियान आ रहा है, तो यहां पर प्रकृति और प्रत्यय पूछा गया, हम कैसे उत्तर देंगे। देखिए अभी हम लोगों ने एक बात समझी कि ये हमारे पुल्लिंग के उदाहरण हैं, इनके रूप किसकी तरह चलेंगे, राम की तरह। ये स्त्रीलिंग के उदाहरण हैं, इनके रूप किसकी तरह चलेंगे, लता की तरह। और ये हमारे किसके उदाहरण हैं, नपुंसक लिंग के, अकारांत नपुंसक लिंग है, तो इनके रूप किसकी तरह चलेंगे, फल की तरह, है ना। जैसे फलम फले फलाने होता है वैसे इनके रूप बनेंगे। यहां पर देखिए क्या हुआ है, यहां पर आपको हम बता दें, यहां पर प्रकृति और प्रत्यय क्या है, तो देखिए पहले तो एक है उपसर्ग, कौन सा, उद उपसर्ग है, और धातु कौन सी है, लिख धातु है। और अगर हम बात करें प्रत्यय की तो प्रत्यय कौन सा है, अनीयर प्रत्यय है, ठीक है। अब लिख धातु के साथ अनीयर जोड़ेंगे तो क्या बनेगा, लिख धातु के साथ अनीयर जोड़ेंगे तो क्या बनेगा, लेखनीय। लेकिन ये है नपुंसक लिंग में बनाना इसको, तो क्या बनाएंगे हम इसको, लेखनीयम। लेखनीयम जो है ये लिख धातु से अनीयर प्रत्यय लगा करके नपुंसक लिंग का रूप बन गया लेखनीयम।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर उद उपसर्ग है, इसके अंत में क्या है? दा है, और यहाँ क्या है? यहाँ पर है ला। आपने एक संधि पढ़ी होगी, व्यंजन संधि में लत्व संधि। कौन सी पढ़ी है? लत्व संधि। और लत्व संधि का नियम कहता है, इसका सूत्र क्या होता है? तोरली। और ये सूत्र कहता है कि अगर कहीं तावर्ग के बाद, तावर्ग के बाद यदि क्या आता है? ला आता है, तो तावर्ग की जगह पर क्या हो जाता है? ला हो जाता है। तो ये उद में जो दा है ये तावर्ग है और इसका योग हो रहा है ला के साथ, तो ये दा ला में बदल जाएगा। और जब दा ला में बदलेगा तो हमारा पद क्या बनेगा? उल्लेखनीयम। क्या बनेगा? उल्लेखनीयम। ये बन गया, उल्लेखनीयम बन गया। और ये अकारांत नपुंसक लिंग है। अब इसका जरा हम विभक्तियों में प्रयोग करके देखते हैं। विभक्तियों में प्रयोग करेंगे तो क्या बनेगा? जैसे फल के रूप क्या चलते हैं? फलम, और क्या बनता है? फले, और क्या बनता है? फलानि। ये है आपका बहुवचन, ये है आपका द्विवचन, और ये है आपका एक वचन। ठीक है, विभक्ति कौन सी है यहां पर? प्रथमा है। फलम फले फलानि। वैसे ही उल्लेखनीयम के रूप क्या बनेंगे? तो ध्यान दीजिए, उल्लेख नियम द्विवचन में क्या बनेगा? उल्लेख नीय। ठीक है, द्विवचन में क्या बनेगा? उल्लेखनीय हो जाएगा, उल्लेख नीय। और क्या बनेगा? उल्लेख नियानि। ठीक है, तो देखिए यहां आपसे क्या पूछा गया? उल्लेखनीयानि लिखा है ना, तो उल्लेखनीयानि जो है ये वास्तव में क्या है? तो यहां पर देखिए, उल्लेखनीयानि जो है ये उल्लेखनीयम का ही प्रथमा विभक्ति बहुवचन का रूप है। एक वचन में फलम की तरह क्या बना? उल्लेखनीयम। द्विवचन में फले की तरह क्या बना? उल्लेखनीय। और बहुवचन में फलान की तरह क्या बना? उल्लेखनीयान बन गया, है ना। तो उल्लेखनीयान जो है ये प्रथमा विभक्ति बहुवचन का रूप है। और यहां भी अगर हमसे प्रकृति और प्रत्यय पूछा जाएगा तो हम प्रकृति और प्रत्यय में क्या लिखेंगे? प्रकृति और प्रत्यय में क्या लिखेंगे? तो लिख धातु हो जाएगी और प्रत्यय कौन सा हो जाएगा? अनियर। बस यहां पर एक चीज और बढ़ गई, वो क्या है? उपसर्ग। कौन सा उपसर्ग है? उद। तो इस तरह के भी प्रश्न आते हैं और ऐसे भी पूछा जा सकता है कि बताइए दर्शनीय में प्रत्यय कौन सा है, तो अनीयर् प्रत्यय है। अर्चनीय में कौन सा है, तो अनीयर् प्रत्यय है। इस तरह के साधारण शब्द भी आ सकते हैं, विभक्ति वाले शब्द भी आ सकते हैं। और अगर आपने इसको भली भांति समझ लिया है तो कोई भी शब्द आए, किसी भी प्रकार से प्रश्न पूछा जाए, आप उसको आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, तो आप इस तरह के सरल शब्द भी देख लीजिएगा और इनका विभक्तियों में प्रयोग करके इस तरह के शब्द भी देख लीजिएगा। और अगर कोई दिक्कत आती है तो कमेंट करके बताइएगा। आज की ये क्लास कैसी लगी ये भी बताइएगा।
और अगर क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। अगर आप हमारे साथ पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। और हम पुनः इसी प्रकार के एक और महत्वपूर्ण प्रत्यय के साथ मिलेंगे आपसे अगली क्लास में। तो हमारे साथ अंत तक इस क्लास में बने रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।